नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं इसका सेवन करने से स्मरण शक्ति ऐसी बढ़ेगी कि सिर्फ एक बार सुनने मात्र से सब कुछ याद रह जाएगा। जी हाँ, यह आज का टॉपिक है आप सभी के लिए। जिन व्यक्तियों के मस्तिष्क और स्नायु दुर्बल हो जाते हैं उनकी स्मरण शक्ति कमज़ोर हो जाती है, कुछ याद नहीं रहता तथा स्वभाव से वे भुलक्कड़ हो जाते हैं। विद्यार्थियों की भी यह आम समस्या है कि उन्हें पढ़ा हुआ भली भांति याद नहीं रहता और याद रहता है तो कुछ ही समय तक। ब्रेन फ्रूड जो आपके दिमाग को तेज करता है, आज के इस युग में तेज़ दिमाग का होना बहुत ही ज़रूरी है। हाल के कुछ सालों में प्रतियोगिता काफ़ी बढ़ गई है। अपने जीवन का हर मोड़ हमें प्रतियोगिताओं का सामना करना पड़ता है, हर एक मोड़ पर, जिसके लिए तेज़ दिमाग की आवश्यकता होती है। अच्छे भविष्य के लिए तेज़ बुद्धि का होना बहुत ही ज़रूरी होता है। तेज़ दिमाग के लिए नियमित खान पान और नियमित दिनचर्या की ज़रूरत होती है। लगभग हर घर में याददाश्त कमज़ोरी की समस्या रहती ही है। रोज़मर्रा की तनाव के कारण छोटी छोटी बातें याद रखना भी मुश्किल हो जाता है। कमज़ोर याददाश्त के कारण खुद तो परेशान होते ही हैं, साथ में दूसरे लोगों को भी परेशानी में डाल देते हैं। कुछ ऐसे आहार के बारे में हम आपको आज बता रहे हैं जिनका उपयोग करने से आपके दिमाग की क्षमता बढ़ती है और आपकी याददाश्त में सुधार आने लगता है। इन आहार को ब्रेन फ्रूट के नाम से भी जाना जाता है। वीक मेमोरी या कमज़ोर याददाश्त एक ऐसी बीमारी है जिसमें इंसान कही हुई बात या याद हुई चीज़ को तुरंत भूल जाता है। भूलने वाले लोगों के लिए यह बहुत ही अधिक परेशानियों का कारण है। इसके लिए एक ayurvedic नुस्खा हम आपको बताने जा रहे हैं जो आपकी स्मरण शक्ति को बढ़ाता है। बनाने की विधि जान लीजिए। हल्दी, बच, कुट, पीपल, सूंठ, जीरा, अजमोद, मुलेठी और सेंधा नमक सबको बराबर मात्रा में आपको मिला करके और महीन पीस करके चूर्ण तैयार करना है। जी हाँ, तब यह आपकी जो औषधि है वो तैयार हो जाएगी इस प्रकार से। अब सेवन करने की विधि जान लीजिए। आठ से सोलह रत्ती यानी कि एक से दो ग्राम तक आयु के अनुसार 21 दिनों तक सुबह आपको खाली पेट और रात को खाना खाने के दो तीन घंटे बाद सोते वक्त हर रोज़ इसका प्रयोग करना है। अब इसके लिए आवश्यक सामग्री भी जान लीजिए। मुलेठी 50 ग्राम, गिलोय 50 ग्राम, शंखाहुली 50-50 ग्राम आपको लेना है। निर्माण करने की विधि जानिए। सभी द्रव्यों को कूट पीस कर कपड़े से छान कर चूर्ण बना लेना है। फिर इसमें सोने का अर्क या भस्म तीन ग्राम मिला करके खरल में घोटाई करें।
जिससे स्वर्ण भस्म अच्छी तरह मिल जाए। उसके बाद एक बोतल में सुरक्षित रख लें आप इसको। इसको सेवन करने की विधि जान लीजिए। उम्र के अनुसार इस चूर्ण को आधा ग्राम से दो ग्राम की मात्रा में लेकर के घी और शहद विषम मात्रा में, ये ध्यान रखें कि बराबर मात्रा में दोनों नहीं होना चाहिए, नहीं तो जहर समान हो जाता है। मिला करके खाना है। घी कम और शहद ज़्यादा मात्रा में लेना चाहिए। कुछ दिनों तक इसके सेवन से स्मरण शक्ति और बुद्धि तीव्र होती है तथा भूलने की आदत से छुटकारा मिल जाता है। ये 23 ब्रेन फ्रूट्स आपकी मेमोरी को बूस्ट कर देंगे। आइए जानते हैं इनके बारे में भी। जी हाँ, प्रतिदिन ब्लूबेरी फल का सेवन करें, चूँकि इसमें प्रचुर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होता है। इसके इस्तेमाल से आपका दिमाग तेज होगा। बेल, एक पका हुआ बेल फल का गुदा मिट्टी के सकोरे में डाल करके पानी भर दें, ऊपर पतला कपड़ा या छलनी रख दें। सुबह पानी निथार कर मीठा मिलाकर पिएं, दिमाग तरोताज़ा हो जाएगा। सर्दियों के दिनों में बेल का गुदा मिट्टी के पात्र के बजाय कलईदार बर्तन या स्टील के पात्र में रखें और उसी समय मसल कर गर्म पानी में शहद के साथ घोलकर पी लें। इसके नियमित प्रयोग से दिमागी शक्ति अवश्य बढ़ेगी। अलसी का बीज, अलसी के बीज में प्रचुर मात्रा में फाइबर और प्रोटीन पाया जाता है, इसीलिए इसके इस्तेमाल से आपका दिमाग तेज होगा। पालक, प्रतिदिन पालक का इस्तेमाल करने से कई तरह के रोगों से बचा जा सकता है। पालक में मैग्नीशियम की प्रचुर मात्रा होती है, जो हमारे पूरे शरीर और दिमाग के लिए फ़ायदेमंद होता है। दालचीनी, दालचीनी का पाउडर बना लें। अब लगभग 10 ग्राम दालचीनी पाउडर को शहद में मिला करके चाट लें। इससे आपके दिमाग की स्थिति सुधर जाएगी और शार्प हो जाएगा आपका दिमाग। आंवला, आंवले का रस निकाल लें एक चम्मच और उसमें दो चम्मच शहद मिला करके पिएं। इससे आपके दिमाग की स्थिति मजबूत होगी, दिमाग तेज होगा और याददाश्त भी अच्छी होगी। धनिया, सबसे पहले धनिया का पाउडर बना लें। अब आधा चम्मच पाउडर में दो चम्मच शहद मिला करके खाएं, आपकी स्मरण शक्ति यानी कि याददाश्त में वृद्धि होगी। अखरोट, अखरोट में ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन और एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, जिसके उपयोग से अपने दिमाग को तेज बना सकते हैं आप। इसका इस्तेमाल प्रतिदिन करना चाहिए। बादाम, बादाम को दिमाग के लिए अमृत के समान माना जाता है। स्मरण शक्ति के विकास के लिए 10 बादाम रात को भिगो दें और सुबह छिलका उतार कर लगभग 10-12 ग्राम मक्खन और मिश्री के साथ मिला करके खाएं। लगातार दो महीने तक यह मिश्रण खाने से दिमाग की सभी कमजोरियां दूर हो जाती हैं। यदि ऐसा संभव नहीं हो तो भीगे हुए बादाम की लुगदी बनाकर सेवन करें। दिमागी कमजोरी दूर होने के लिए दूसरा उपाय यह है कि रात्रि के समय बादाम के साथ सौंफ एवं मिश्री मिलाकर उसे पीस लें। इस चूर्ण को दूध के साथ पीने से स्मरण शक्ति बढ़ती है। यदि यह भी संभव न हो सके तो 10 बादाम बारीक पीसकर आधा किलो दूध में मिलाएं और दूध को गर्म कर लें। इसके पश्चात दूध ठंडा होने पर उसमें चीनी मिला करके पिएं। इस प्रकार किसी भी तरह से बादाम का सेवन करने से दिमाग में तरोताजगी आ जाती है एवं स्मरण शक्ति में भरपूर वृद्धि होती है। तुलसी, तुलसी के इस्तेमाल से कई प्रकार की बीमारी भी दूर होती है। गुलाब की पंखुड़ी, काली मिर्च और तुलसी के पत्ते को चबा करके खाना चाहिए, आपको लाभ मिलेगा। गेहूं के ज्वारे, गेहूं के ज्वारे को आयुर्वेद में अमृत कहा गया है। अगर आपको अपने दिमाग को तेज करना है तो गेहूं के ज्वारे का रस में थोड़ी बादाम का पेस्ट और शक्कर मिला करके इसका सेवन करें, आपको लाभ मिलेगा। गाजर, गाजर का सेवन प्रतिदिन करें। गाजर के सेवन से आपका दिमाग तेज होगा, उसके साथ साथ आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी मजबूत होती है। अदरक, मिश्री और जीरा, इन तीनों को पीसकर रोजाना सेवन करें, आपको लाभ मिलेगा। दही और दूध, दही में अमीनो एसिड होता है जो आपके दिमाग के लिए फ़ायदेमंद होता है। आप एक गिलास दूध में शहद को दो चम्मच मिला करके पिएं, आपको फ़ायदा होगा। तिल, तिल और गुड़ मिला करके खाने से आपका दिमाग शार्प होगा। सेब, सेब के सेवन से स्मरण शक्ति बढ़ जाती है। इसके लिए एक या दो सेब बिना छिलका उतारे चबा चबा करके भोजन से पंद्रह मिनट पहले खाना चाहिए। यह मस्तिष्क को शक्ति देने के साथ साथ रक्त की कमी को भी दूर करता है। लीची, लीची का प्रयोग करते रहने से मस्तिष्क को बल मिलता है। आंवला का मुरब्बा स्मरण शक्ति में वृद्धि के लिए प्रतिदिन सुबह सुबह आंवले का मुरब्बा खाना चाहिए। गाय का दूध और गाजर खाएं। जी हाँ, गाजर के रस को गाय के दूध के साथ बराबर अनुपात में मिलाकर के पीने से स्मरण शक्ति में वृद्धि होती है। चुकंदर, चुकंदर का रस प्रतिदिन पीने से भी स्मरण शक्ति बढ़ती है। इसके अलावा आम, दिमागी कमजोरी से होने वाली स्मरण शक्ति की कमी के लिए एक कप आम का रस, थोड़ा दूध और एक चम्मच अदरक का रस एवं चीनी मिलाकर के पीजिए, दिमाग में ताजगी का संचार होता है। दूध में आम का रस मिला करके पीने से भी दिमाग में तरावट आती है। लेकिन ये जो भी जानकारी मैंने बताई आप सभी के दोस्तों, ये शोधों पर आधारित थी, इसीलिए आपको अगर कोई अन्य प्रॉब्लम ना हो तो इसका सेवन करें। अगर बॉडी में कोई और अन्य प्रॉब्लम है तो पहले डॉक्टरी परामर्श ले लें, इसके बाद ही इसका सेवन करें, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।